Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, हैंडबॉल के rules, measurements and history related most important questions लेके आई हूँ। वीडियो को पूरा देखिएगा, एक भी क्वेश्चन मिस मत कीजिएगा। दोस्तों, मैं किसी कारण से कल वीडियोज नहीं बना पाई थी, इसके लिए आपसे सॉरी। एंड दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं, मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग स्टेप बाय स्टेप बनाया गया है एंड हंड्रेड से ज़्यादा videos previous year MCQs question के हैं एंड चैप्टर वाइज प्रैक्टिस भी कराया गया है। तो बेहतरीन तैयारी के लिए बने रहिए मेरे चैनल पे। तो चलिए चलते हैं आज के क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है, हैंडबॉल खेल को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कौन संचालित करता है? तो इसको संचालित करता है आईएचएफ यानी इंटरनेशनल हैंडबॉल फेडरेशन, जिसकी स्थापना 1946 में हुआ था और इसका हेडक्वार्टर बसेल स्विट्जरलैंड है। नेक्स्ट है, हैंडबॉल खेल के नियम में पुरुष और महिलाओं के लिए एकमात्र अंतर क्या है? तो एकमात्र अंतर है बॉल का आकार। पुरुष और महिला के लिए बॉल का आकार यानी भार और उसकी परिधि थोड़ा अलग-अलग होती है। नेक्स्ट है, हैंडबॉल खेल के कोर्ट का आकार कैसा होता है? तो आयताकार होता है। नेक्स्ट है, हैंडबॉल कोर्ट की लंबाई और चौड़ाई कितनी होती है? तो बीस गुणे चालीस गुणे बीस मीटर का होता है, यानी 40 मीटर लंबा और 20 मीटर चौड़ा। नेक्स्ट है, हैंडबॉल कोर्ट के चारों तरफ सुरक्षित क्षेत्र होता है। यह सुरक्षित क्षेत्र साइड लाइन तथा गोल लाइन के बाहर क्रमशः कितना चौड़ा होता है? तो ये होता है एक व दो मीटर, यानी कि एक मीटर साइड लाइन और दो मीटर गोल लाइन के बाहर क्रमशः होता है। नेक्स्ट है, हैंडबॉल में गोल पोस्ट की अंदरूनी ऊंचाई कितनी होती है? तो इसकी ऊंचाई होती है छः दो मीटर। कितनी होती है? दो मीटर। नेक्स्ट है, हैंडबॉल के गोल पोस्ट की चौड़ाई कितनी होती है? तो तीन मीटर होती है। ऊंचाई दो मीटर, चौड़ाई तीन मीटर। नेक्स्ट है, हैंडबॉल के कोर्ट को चिन्हित करने वाली रेखाओं की मोटाई कितनी होती है?
गोल की रेखाओं को छोड़कर। तो कितनी होती है? पाँच सेंटीमीटर। कितनी होती है? पाँच सेंटीमीटर। नेक्स्ट है, गोल की रेखाओं की मोटाई कितनी होती है? तो आठ सेंटीमीटर। अन्य रेखाओं की मोटाई पाँच सेंटीमीटर और गोल की रेखाओं जो होती है वो आठ सेंटीमीटर होती है। ये आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट गोल एरिया कितने मीटर के अर्धव्यास की रेखा द्वारा चिन्हित किया जाता है? तो कितने मीटर अर्धव्यास गोल एरिया होता है? छह मीटर, ठीक है। नेक्स्ट है, गोल एरिया में छह मीटर अर्धव्यास की रेखा पर सीधी रेखा कितने मीटर की होती है? तो सीधी रेखा होती है तीन मीटर। कितने मीटर की होती है? तीन मीटर। नेक्स्ट है, फ्री थ्रो लाइन को दूसरे किस नाम से जाना जाता है? तो फ्री थ्रो लाइन को नौ मीटर लाइन भी बोला जाता है। यानी अंदरूनी गोल रेखा से बाहर वाली गोल रेखा जो होती है नौ मीटर लाइन, वो फ्री थ्रो लाइन भी कहा जाता है। नेक्स्ट है, गोल पोस्ट के पोल किस आकार के होते हैं? तो यह घनाभकार होते हैं। नेक्स्ट है, हैंडबॉल की गोल पोस्ट की मोटाई कितनी होती है? तो गोल पोस्ट की कितनी मोटाई होती है दोस्तों? तो आठ सेंटीमीटर। नेक्स्ट है, हैंडबॉल के कोर्ट जेब्रा लाइन आकार की कौन सी लाइन होती है? तो नौ मीटर लाइन होती है। नेक्स्ट है, पेनल्टी स्पॉट गोल के कितने आगे रहता है? तो सात मीटर आगे रहता है। नेक्स्ट है, पेनल्टी लाइन की माप क्या होती है? तो सौ गुणे पांच सेंटीमीटर होता है। नेक्स्ट है, नौ मीटर लाइन गोल के सामने सीधी रेखा में कितनी लंबी होती है? तो कितनी लंबी होती है? तो तीन मीटर। नेक्स्ट है, गोलकीपर के लिए रीस्टर्निंग लाइन गोल से कितने मीटर आगे होती है? तो यह होती है चार मीटर आगे। नेक्स्ट है, गोलकीपर के लिए रीस्टर्निंग लाइन की लंबाई चौड़ाई कितनी होती है? तो ये होती है पंद्रह गुणे पाँच सेंटीमीटर। नेक्स्ट है, नौ मीटर लाइन जो जेबरा आकार की लाइन होती है, इसमें चिन्हित निशान व खाली निशान की लंबाई क्रमशः कितनी होती है? तो ये होती है पंद्रह दशमलव पंद्रह सेंटीमीटर।
पंद्रह पंद्रह सेंटीमीटर होती है। नेक्स्ट है, हैंडबॉल खेल कितने समय का होता है? तो ये साठ मिनट का होता है, तीस तीस मिनट के दो पारी होती है, दस मिनट का मध्यांतर होता है। नेक्स्ट है, हैंडबॉल का मैच अगर बराबर यानी टाई हो जाए तो अगले क्रम में निर्णय क्या होगा? तो इसे पाँच मिनट का ब्रेक देकर के पाँच एक पाँच मिनट का अतिरिक्त समय दिया जाएगा। नेक्स्ट है, अगर पाँच एक पाँच मिनट का अतिरिक्त समय के समय देने के बावजूद मैच टाई रह जाए तो निर्णय किस आधार पर होगा? तो इसमें भी निर्णय होगा पाँच मिनट का ब्रेक देकर पुनः उसको पाँच एक पाँच मिनट का अतिरिक्त समय दिया जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों, अगर दूसरी बार भी अतिरिक्त समय देने के बाद टाई रह जाए तो निर्णय किस आधार पर लिया जाएगा? तो उसको पाँच पाँच पेनाल्टी थ्रोज दिए जाएंगे। नेक्स्ट है, पाँच पाँच पेनाल्टी थ्रोज के बाद भी टाई बनी रहे तो निर्णय किस आधार पर लिया जाएगा? तो उसको पुनः पांच बार पेनाल्टी थ्रोज दिए जाएंगे। नेक्स्ट है, टाई ब्रेकर के नियम में अतिरिक्त समय के पश्चात पांच पांच पेनाल्टी थ्रो बरा, बराबर देने पर जो पुनः पांच पांच थ्रो दी जाएगी उसके संबंध में निम्न में से क्या सही है? तो इसमें सही है ऑप्शन नंबर बी, पहले पांच थ्रो मारने वाले पहले पांच थ्रो मारने वाले खिलाड़ी दोबारा थ्रो मार सकते हैं। नेक्स्ट है, अतिरिक्त समय के पश्चात टाई ब्रेकर नियम के अंतर्गत जो पेनाल्टी थ्रो दी जाती है उस हेतु गोल पोस्ट का चयन कौन करता है? तो रेफरी करता है। नेक्स्ट है, एक टीम एक हाफ में कितने टाइम आउट ले सकती है? तो एक टाइम आउट ले सकती है एक मिनट का। नेक्स्ट है, एक टाइम आउट कितनी अवधि का होता है? तो एक मिनट का होता है, यानी कि इसमें एक टीम एक हाफ में एक टाइम आउट एक मिनट का ले सकती है। नेक्स्ट है, अतिरिक्त समय में एक टीम कितने टाइम आउट ले सकती है? तो कोई नहीं। अतिरिक्त समय में कितने टाइम आउट ले सकती है? कोई नहीं। नेक्स्ट है, पुरुषों के लिए हैंडबॉल की गेंद का वजन व परिधि क्रमशः कितनी होती है? तो पुरुषों के लिए हैंडबॉल की वजन होती है 425 से 475 ग्राम एंड परिधि होती है अट्ठावन से 60 सेंटीमीटर। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट होगा। नेक्स्ट है, महिलाओं के लिए गेंद का वजन व परिधि कितनी होती है? तो महिलाओं के लिए हैंडबॉल का वजन होता है तीन सौ कितना होता है? 325 से 375 या 400 तक होता है। और इसकी जो परिधि होती है चौवन से छप्पन centimetre. Option number C correct होगा। नेक्स्ट है, एक टीम में अधिक से अधिक कितने खिलाड़ी होते हैं? तो कितने होते हैं? चौदह खिलाड़ी होते हैं। नेक्स्ट है, एक टीम में कोर्ट पर कितने खिलाड़ी खेलते हैं? तो सात खिलाड़ी खेलते हैं। जैसे कि हैंडबॉल, वाटर पोलो, कबड्डी में एक टीम में सात खिलाड़ी खेलते हैं खेलते समय। ठीक है। नेक्स्ट है, मैच को शुरू करने के लिए कम से कम एक दी एक टीम में कितने खिलाड़ी होने चाहिए? तो मैच शुरू करने के लिए एक टीम में कम से कम पांच खिलाड़ी होने चाहिए। ठीक है, एक टीम कितने खिलाड़ी बदल सकती है? तो पूरे के पूरे बदल सकती है। नेक्स्ट है, एक खिलाड़ी को मैच के दौरान कितनी बार बदला जा सकता है? तो इसको कोई पाबंदी नहीं है, कितनी बार भी बदला जा सकता है। नेक्स्ट है, अगर कोई खिलाड़ी खिलाड़ी के बदलने के क्षेत्र के अलावा किसी और क्षेत्र से बदला जाता है तो क्या पेनाल्टी दी जाती है? हाँ, दो मिनट का सस्पेंशन दिया जाता है। नेक्स्ट है, अगर किसी वजह से मैच के दौरान अतिरिक्त खिलाड़ी मैदान में प्रवेश कर जाए तो निर्णय क्या होगा? तो निर्णय होगा टीम टू मिनट के लिए छह के साथ खेलेगी। नेक्स्ट है, अगर किसी टीम के खिलाड़ी को दो मिनट के लिए बाहर निकाल दिया जाता है तो खेल कहाँ से शुरू होगा? तो यह साइड लाइन थ्रो से शुरू होगा। कहाँ से शुरू होगा? साइड लाइन थ्रो से शुरू होगा। नेक्स्ट है, एक खिलाड़ी बॉल को पकड़कर अधिक से अधिक कितने कदम चल सकता है? तो अधिक से अधिक वह तीन स्टेप चल सकता है। नेक्स्ट है दोस्तों, एक खिलाड़ी अधिक से अधिक कितनी देर तक बॉल एक जगह पर पकड़ सकता है? तो ओनली तीन सेकेंड तक। तो दोस्तों ये था हैंडबॉल से related important questions. I hope कि आपको समझ में आया होगा। कोई भी डाउट हो कमेंट में जरूर बताइए, कोई भी गलती हो तो भी बताइए दोस्तों। एंड मैं जो भी मेहनत कर रही हूँ आपके लिए कर रही हूँ, तो आप भी एक मेहनत कीजिएगा, एक छोटा सा काम, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा दोस्तों, लाइक कीजिए। एंड फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।